नमस्कार, BeforePrint डॉट इन से मैं महेश शर्मा। भारतीय प्रतिरक्षा मजदूर संघ के महामंत्री मुकेश सिंह जी आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं और इस बातचीत का विषय है आयुध कारखाने। पिछले दिनों देश के 41 आयुध कारखाने, जिसमें लगभग सत्तर हज़ार से भी अधिक कर्मचारी काम करते हैं, उन्हें सरकार ने सात कारपोरेशन गठित करके अलग-अलग विभाजित कर दिया श्रेणीबद्ध तरीके से। और जब इसका विरोध शुरू हुआ तो इसी 30 जून को यानी बुधवार को सरकार ने एक अध्यादेश जारी करके मजदूरों की यूनियन संबंधी गतिविधियों पर रोक लगा दी। यही नहीं, वो हड़ताल तो कर ही नहीं सकते हैं, धरना प्रदर्शन नारेबाजी ये भी गेट पर नहीं कर सकते हैं। अगर ऐसा ये करते हैं तो इन्हें एक साल की जेल और दस हज़ार रुपये जुर्माना राशि दोनों या अलग-अलग अदा करनी पड़ सकती है। ये एक कहा जाए, बल्कि इन्हीं लोगों के शब्दों में कहा जाए तो एक ड्रैकोनियन ऑर्डिनेंस है ये, जो कि मजदूरों की एक अभिव्यक्ति की आज़ादी पर अंकुश लगाने की ये कोशिश की गई है। और आयुध कारखाने ही देश की रक्षा की नींव है और हमने जितनी भी लड़ाइयाँ जीती या जो भी जिन लड़ाइयों में आजकल भी आतंकवादियों के खिलाफ जो मुकाबला हो रहा है, उसके हथियार, सारी चीज़ें, एमुनिशंस वगैरह सब इन्हीं आयुध कारखानों से बनकर जाती है। तो इसके साथ ही साथ एफडीआई पर भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया काफ़ी लिबरल है, तो ये तो खैर आगे की बात है। तो आइए इस पर बातचीत करते हैं मुकेश सिंह जी से। मुकेश सिंह जी नमस्कार। मुकेश सिंह जी, अभी जो 30 तारीख को ऑर्डिनेंस जारी हुआ है, आप लोगों की स्ट्राइक, धरना, विरोध, ये सब चीज़ों का विरोध प्रदर्शन आदि पे जो अंकुश लगा है, तो इसको आप किस तरह देखते हैं?
देखिए, 30 जून 2021 को भारत सरकार के कानून एवं न्याय मंत्रालय ने जो अधिसूचना जारी की है, जिसमें ये कहा गया है कि किसी भी प्रकार की हम स्ट्राइक नहीं कर सकते हैं, स्ट्राइक करेंगे या स्ट्राइक में इवन हम कंट्रीब्यूशन करेंगे, कोई फाइनेंशियल एड देंगे तो उसमें उससे ज़्यादा सज़ा है, दो साल की सज़ा होगी और पंद्रह हज़ार का जुर्माना होगा। ये कुल मिलाकर के दो साल।
दो साल या एक साल? ओ
जो हड़ताल पे जाएंगे उनको एक साल, और जो उनको कंड्यूस करेंगे, हाँ, या जो उनको फाइनेंशियल एड करेंगे उनको ज़्यादा सज़ा है।
अच्छा अच्छा, इंस्टिगेट करेंगे, उकसाना का हाँ, मतलब हाँ हाँ
तो कुल मिलाकर के ये हम सबको बहुत ही तकलीफ़ दे है। हमारी आवाज़ दबाने की पूरी कोशिश है। जो हमको हड़ताल का अधिकार मिला हुआ था, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट में एक व्यवस्था थी नाइनटीन फोर्टी सेवन में जब ये एक्ट आया, उस समय से हम सब उसका बहुत सही ढंग से इस्तेमाल कर रहे हैं। कम से कम भारतीय मजदूर संघ या भारतीय प्रतिरक्षा मजदूर संघ के अगर संदर्भ में हम कहें तो हमने कभी भी उसका नाजायज़ इस्तेमाल नहीं किया। वो हमें, हम और ट्रेड यूनियन में हमने उसको कभी टूल के रूप में ही इस्तेमाल किया। हमारा लक्ष्य कभी नहीं रहा कि हम हड़ताल करने के लिए हड़ताल करें, नहीं।
हम्म
कोई एक बड़े ऑब्जेक्ट को हासिल करने के लिए अगर हमने बहुत सारी कोशिशें की और फेल हुए हैं तो हम हड़ताल की तरफ गए हैं। अब सरकार इस अध्यादेश के द्वारा डिफेंस सेक्टर में, चाहे हम लोग गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में हो या पब्लिक सेक्टर में हो, इवन डिफेंस का अगर कोई प्रोडक्शन यूनिट प्राइवेट सेक्टर में है, वहाँ भी हम कोई आवाज़ नहीं उठा सकते हैं। तो ये इतना बड़ा काला कानून ये लेकर के आ रहे हैं, इसका आ, कैसे इसको बर्दाश्त किया जा सकता है?
एक मिनट मैं आपको रोकना चाहूँगा। डिफेंस की कोई भी जो प्रोडक्ट या कंपोनेंट्स जो प्राइवेट सेक्टर में बनते हैं, जिस फैक्ट्री में बनते हैं प्राइवेट सेक्टर की, अगर वहाँ भी ये सब कुछ होता है तो उस पर भी ये लागू है।
बिल्कुल बिल्कुल, जैसे के नाइन बजरा है, एल एन टी का है, महिंद्रा डिफेंस है या सोलर्स की इंडस्ट्रीज़ हैं जो लोग डिफेंस में काम कर रहे हैं।
जी।
इसने कहा कि डिफेंस के इक्विपमेंट्स या प्रोडक्ट्स जहां कहीं भी बन रहे होंगे उन सारे इस्टेब्लिशमेंट्स को भी कवर किया। ये इसीलिए इसको हम लोगों ने ड्रैकोनियन वर्ड यूज़ किया है कि ये बहुत ही खतरनाक है। किसी भी स्थिति में न केवल ये ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज में बल्कि डिफेंस के जो दूसरे हिस्से हैं, जो डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस का पार्ट है, अभी जो नया डीएमए बन गया, डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स, चाहे वो ईएमई का वर्कशॉप हो, सीओडी हो, एयरफोर्स की बीआरडीज़ हों, बेस रिपेयर डिपोज हों, इक्विपमेंट डिपोज हों, या नेवी के नेवल डकयार्ड्स हों, इन सारी जगहों पे इवन जैसे कि हिंदुस्तान शिपयार्ड जो है अभी डीपीएसयू के रूप में काम कर रहा है, आगे चल कर के ये जैसे एचएल है, मिधानी है, बीडीएल है, इन सारी जगहों पे कहीं भी ट्रेड यूनियन की गतिविधियां नहीं हो सकेंगी और इन सारे ट्रेड यूनियंस लीडर्स को और उनके समर्थकों को, शुभचिंतकों को बहुत परेशानी में डालने वाला है।
हम्म। अभी आप लोगों ने आठ तारीख को उनको नोटिस देने का निर्णय लिया था, आठ जुलाई को, और शायद छब्बीस जुलाई को राष्ट्रव्यापी स्ट्राइक का इशू आया था, फैसला था आप लोगों का। और इसमें जितने भी बड़े मतलब महासंघ है, फेडरेशंस हैं विभिन्न इसके सेक्टर में जो डिफेंस से रिलेटेड हैं, इनका आप लोगों ने एक महासंघ भी बनाया था। तो अब आठ तारीख को आपकी क्या रणनीति होगी, क्या नोटिस देंगे
देखिए, हम सब नहीं, उसको थोड़ा सा हम लोगों ने चेंज किया है क्योंकि अभी 30 जून को ही ये अध्यादेश आया है।
क्या?
इसके बहुत सारे पहलुओं को हम लोग को समझने के लिए, अध्ययन करने के लिए और रणनीति बनाने के लिए हमको समय चाहिए। क्योंकि 26 जुलाई को हमको हड़ताल पे जाना था, इसलिए हमने तय किया था कि आ, हमको स्ट्राइक बैलेट लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि हमने स्ट्राइक बैलेट पहले ही लिया हुआ था और 4 अगस्त 2020 इसी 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 इशू के का, अगस्त में हमने नोटिस दी।
इस इशू पे स्ट्राइक बैलेट लिया था? कब लिया था? तो ये strike ballot all India level पे नहीं नहीं, तो वो मुझे मालूम है स्ट्राइक बैलेट आप लोग लेते हैं, ये पूरे all India level पे।
valid है, ये वैलिड है, इसलिए जी जी all India level पे जी।
ओके
और वो उस स्ट्राइक बैलेट के बेसिस पे हमने कहा था कि हम 12 अक्टूबर से अनिश्चितकालीन की हड़ताल पे जाने वाले हैं।
जी।
उसमें सीएलसी का इंटरवेंशन हुआ और सीएलसी ने कंसिलेशन शुरू किया और सेक्शन 33(1 में आईडी एक्ट के हमको और गवर्नमेंट दोनों को सीज किया कि आप दोनों आगे नहीं बढ़ेंगे। हम लोग उसके ऊपर रुक गए।
गवर्नमेंट की ने लेकिन अपना काम जारी रखा। वो उसने कंसल्टेंट अपॉइंट किए, कमिटीज़ को इधर उधर सर्वे कराया, फैक्ट्रियों के अंदर विजिट कराया। कुल मिलाकर के उनकी तरफ से वायलेशन होता रहा सेक्शन 33(1 का। हम उसको एकदम, चूँकि गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं, हम सब हमेशा कानूनी ढंग से काम करते हैं, आदत है हमारी, हमारे स्वभाव में शामिल है, तो हम लोगों ने तो उसका अनुपालन किया। और उसमें कंसिलेशन लास्ट में आकर के 11 जून 2021 को अभी एक कंसिलेशन हुआ और उसमें हम लोगों ने अपनी बातें रखी। कंसिलेशन अफसर जो चीफ लेबर कमिश्नर थे, उन्होंने कहा कि हम सरकार से पूछेंगे कि आप ऐसा वायलेशन क्यों कर रहे हैं और हम अपना वर्डिक्ट देंगे। लेकिन उनको क्या दबाव आया कि उन्होंने मीटिंग में नहीं बताया, लेकिन कंसिलेशन समाप्त होने के बाद एक नई नोटिस दी कि 15 तारीख को, 15 जून को आप फिर से कंसिलेशन में आइए। हमने उसका प्रोटेस्ट किया कि ऐसा तय नहीं होता, आपने कहा था कि हम सरकार से पूछेंगे और हमारी शिकायतों का निवारण करेंगे, उन्होंने किया नहीं और 15 जून को उन्होंने फिर से कंसिलेशन किया। एकदम 16 जून को जो कैबिनेट का मीटिंग होने वाली थी उससे ठीक एक दिन पहले, तो कहीं ना कहीं हमारा मानना यह है कि भारत सरकार का एक ज़बरदस्त दबाव चीफ लेबर कमिश्नर के ऊपर पड़ा कि आप 15 तारीख को इसको फाइनलाइज करिए और 15 तारीख को कंसिलेशन फेल कर देते हैं। फेलियर ऑफ कंसिलेशन की रिपोर्ट गवर्नमेंट को 15 जून जून को, और वेरी नेक्स्ट डे जब 16 जून को कैबिनेट की मीटिंग होती है, उस दिन शाम को ये पता चलता है कि कैबिनेट ने डिसीजन कर लिया कि ऑर्डिनेंस फैक्ट्रियों का निगमीकरण होगा, उनको 7 कंपनियों में विभाजित करेंगे।
पंद्रह पंद्रह तारीख जून।
तो हम लोग के लिए ये बहुत शॉकिंग न्यूज़ था। हम लोगों ने विचार किया और तय किया कि चूंकि हमारा कंसिलेशन फेल हो चुका है, हमको मैंडेट है।
लेकिन इसमें रक्षा मंत्री ने एक बात ये कही थी कि कर्मचारियों का हित कहीं भी प्रभावित नहीं होगा।
देखिए सर, ये बहुत
अस्पष्ट है।
अस्पष्ट नहीं है, हम सबको उलझन में डालने वाला है। कैसे कहते हैं कि कर्मचारियों का हित संरक्षित रहेगा। हमारी बेसिक लड़ाई सर क्या है? हमारी बेसिक लड़ाई है कि ये 41 ऑर्डिनेंस फैक्ट्रियाँ पिछले 220 सालों से काम कर रही है। ओ का इतिहास 220 सालों से है।
जी दो सौ बीस साल होगा।
हम चाहते हैं कि ये अगले ऐसे ही अगली पीढ़ियों तक ये चले, इस शतक, दूसरे शतक, 200-400 साल तक, जब तक देश का इतिहास है तब तक ये ऐसा चलता रहे। ठीक, हमारी अपनी कोई ब्रेड बटर की लड़ाई नहीं थी। ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज का निगमीकरण का हम लोग विरोध इसलिए कर रहे हैं कि जैसे ही गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से कारपोरेशन में जाएगा, ये कारपोरेशन चल नहीं पाएगा। उसके बहुत सारे कारण हैं, वो हम लोग को एकदम सामने समझ में आते हैं कि डिफेंस इंडस्ट्रीज़ में ख़ासतौर से लोड फ्लक्चुएशन बहुत है। आज लोड रहेगा, कल नहीं रहेगा। आज जो लोड है उसको पूरा करने के लिए हमको कैपेसिटी इन्हेंस करनी है। वो कैपेसिटी जब लोड नहीं रहेगा तो हम बेकार नहीं कर सकते। तब वो कारपोरेशन अगर है तो कारपोरेशन घाटे में जाएगा।
घाटे वाले कारपोरेशन को गवर्नमेंट सहन नहीं करेगी। तो इस तरह से कारपोरेशन बनते ही इसका मरना तय है दो साल चार साल में।
तो फिर तो फिर ऑर्डिनेंस
तो हमारा कंसर्न, जो आपने प्रश्न पूछा मैं बता रहा हूँ, हमारा कंसर्न कहाँ है कि रक्षा मंत्री जी कहते हैं कि ये एकदम हाँ, इनका भविष्य सुरक्षित रहेगा। कैसे सुरक्षित रहेगा जब इंडस्ट्री ही नहीं रहेगी? हमने कानपुर में उदाहरण अपने, जो इंडस्ट्री बंद हो गई उनके कर्मचारियों और उनके परिवारों का कोई हाल पूछने वाला नहीं है। उद्योग जब तक जिंदा है तभी तक लोग उनको पूछते हैं। ये कारपोरेशन जैसे ही चलेगा आने वाले समय में बंद हो जाएगा, फिर हमको कोई पूछने वाला नहीं। रक्षा मंत्री जी ने फिर ये क्यों कहा कि अगले दो साल तक हम इनको इंश्योर करते हैं कि इनकी सर्विस में कोई दिक्कत नहीं आएगी। हमारे पास तो अभी ऐसे भी लोग हैं जो अभी हाल में इसी साल भर्ती हुए हैं, रिक्रूट हुए हैं। अगले वो तीस साल से लेकर चालीस साल तक गवर्नमेंट जॉब में रहने वाले थे, इसीलिए उन्होंने गवर्नमेंट जॉब को चुना, ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज को चुना। उनका भविष्य क्या होगा? अगर माननीय रक्षा मंत्री जी को इतनी हमारी चिंता थी तो अपनी तरफ से ये कहते कि आज का जो कर्मचारी है, जो आज ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में काम कर रहा है, उसकी रिटायरमेंट तक वो सारे के सारे उनकी सेवा नौकरियाँ सुरक्षित रहेंगी, वो काम करते रहेंगे। नंबर एक। नंबर दो, इस बात की गारंटी वो लेते कि ये कारपोरेशन अगले 20 साल 30 साल तक चलेगा, ऐसा कोई रोड मैप लेके आते कि आप डिपार्टमेंट में हैं और जब कारपोरेशन में जाएंगे तो आप चिंता मत करिए, कारपोरेशन में भी अगले 30 साल 40 साल तक आपको वर्कलोड हम इंश्योर करते हैं।
इन इन बिंदुओं पर रक्षा मंत्री की चुप्पी रही।
ये रक्षा मंत्री को खुद कहना चाहिए था, क्योंकि हमारा जो विरोध है वो तो यही कारपोरेशन है। तीसरा ये था कि हम जो आज गवर्नमेंट के एम्प्लॉई हैं उनमें दो कैटेगरी के लोग हैं, वो जो 1 जनवरी 2004 के भर्ती हुए हैं, जो सीसीएस पेंशन रूल से गवर्न होते हैं, और जो 1 जनवरी 2004 को या उसके बाद भर्ती हुए जो न्यू पेंशन स्कीम से गवर्न होते हैं। भारत सरकार को आगे बढ़ना चाहिए था, बोलती कि ठीक है आप ऐसा करिए, हम जो एनपीएस के कर्मचारी हैं इन सब को कारपोरेशन में जाते ही ओल्ड पेंशन स्कीम में लेके जाएंगे। एक बड़ा दिल दिखाते कि ये सारे के सारे ओल्ड पेंशन स्कीम में हो जाएंगे, कारपोरेशन में रहेंगे, इनको चिंता करने की जरूरत नहीं, भारत सरकार इनके पीछे खड़ी है। ठीक। और एक इशू और था कि माननीय रक्षा मंत्री जी ये भी कह देते कि तुम्हारा एक बहुत पुराना इशू है जिसमें कंपैशनेट ग्राउंड अपॉइंटमेंट्स की बात करते हो, वन टाइम रिलैक्सेशन दे करके जितने भी कंपैशनेट ग्राउंड अपॉइंटमेंट्स के केसेस हैं वो सारे के सारे हम वन टाइम में फिलअप कर देंगे। ये बातें अगर वो ले करके आते तो हमको लगता है कि माननीय रक्षा मंत्री जी ने कुछ विचार किया है और हम उस प्रपोजल के ऊपर हम सोचते कि गवर्नमेंट का जो इंटेंशन है वो अच्छा है। आज की तारीख में हम कैसे विश्वास कर लें? आप बताइए कि जहां दो साल की बात कर रहे हैं, मैं, मैं खुद ट्रेड यूनियन लीडर हूं और मेरी खुद ही आठ साल नौकरी बची हुई है। इन दो साल के बाद मैं क्या करूंगा और मेरे जैसे हजारों लोग हैं उनके भविष्य का क्या होगा?
तो न केवल पुराने लोगों की बल्कि नए लोगों के बारे में भी गंभीर समस्याएं हैं। ये हमारी चिंता है सर।
तो आगे की आपकी रणनीति क्या है इससे कमबैट करने के लिए, इसका मुकाबला करने के लिए, इस ऑर्डिनेंस का और ये निगमीकरण का?
देखिए, इसीलिए हम लोगों ने तय किया है कि अभी 26 जुलाई की स्ट्राइक के लेकर के हमको जो 8 जुलाई को नोटिस देना था टेक्निकल कारणों से, उसको हम थोड़ा तब्दील करते हैं। ठीक है, हड़ताल को नहीं करना या करना हम लोग बाद में डिसाइड करेंगे। अभी हम ये 8 तारीख को देश भर में एक बड़ा आंदोलन कर रहे हैं और एक काला दिवस मना रहे हैं कि इस अध्यादेश के खिलाफ हम सब एकजुट हैं और हम इसको स्वीकार करने वाले नहीं हैं।
ये भी तो विरोध का ही एक रूप है, ये अध्यादेश उस पर नहीं लागू होगा।
यस सर, हड़ताल हड़ताल के मामले में हम नहीं कर रहे हैं, ठीक है, हड़ताल की तैयारी के लिए नहीं, हड़ताल का जो हमारा अधिकार था उसको हम बहाल करने के लिए अपनी बात रख रहे हैं कि सरकार का ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं। और न केवल इतना बल्कि हमने एक, एक रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया है। डिफेंस के जितने भी फेडरेशंस हैं हम सब ने मिलकर के एक रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया है कि सरकार के इस काले अध्यादेश की हम निंदा करते हैं, भर्त्सना करते हैं और ये मांग करते हैं कि सरकार इस अध्यादेश को वापस ले। इसके साथ साथ देश भर में जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, सभी राजनीतिक दलों को, जो पार्लियामेंट की स्टैंडिंग कमेटी ऑन डिफेंस है उनके सम्मानित सदस्यों को और सेंट्रल ट्रेड यूनियंस को भी हमने पत्र लिखने की निर्णय किया है। इन सबको पत्र लिखेंगे कि आज ये जो डिफेंस इंडस्ट्रीज़ के साथ या डिफेंस सेक्टर के साथ हो रहा है, इसकी पूरी संभावना है, संभावना ही नहीं, इसको निश्चित मानिए कि कल को ये डिफेंस के अलावा बाकी सेक्टर्स में ऐसे ही कानून आएंगे और पूरा ट्रेड यूनियन मूवमेंट समाप्त हो जाएगा। ये जो अंग्रेज़ों के समय में जो लड़ाइयाँ लड़ी गईं वो उससे और जो हम लोगों ने हक हासिल किए उससे ज़्यादा बुरे स्थिति में आ जाए।
मुकेश जी, छब्बीस, छब्बीस, ये छब्बीस जुलाई की जो प्रस्तावित हड़ताल थी वो अब नहीं होगी।
आज की तारीख में 26 जुलाई की हड़ताल कर पाना संभव नहीं है। इसलिए हम लोग जानते हैं कि यहाँ पर मैनेजमेंट या गवर्नमेंट के वो लोग जो बहुत आ, अलग मानसिकता के रखते हैं, वो विक्टिमाइज और हरेसमेंट करते हैं, उनकी स्ट्रेटजी दूसरी होती है। वो क्या करते हैं कि वो बड़े जो ट्रेड यूनियन लीडर्स हैं उनके खिलाफ एक्शन नहीं करते, वो एक्शन करते हैं जो छोटे कर्मचारी हैं उनके खिलाफ ज़बरदस्त एक्शन कर सकते हैं। जैसा उन्होंने कानून में ले आए हैं कि वो एक साल की जेल भेज देंगे, दस हज़ार रुपये या पंद्रह हज़ार या दो लाख, दो साल की जेल भेज देंगे।
हाँ, जुर्माना जो
ये बड़े नेताओं पे हो सकता नहीं करें, ये स्ट्रेटेजिकली ये छोटे कर्मचारियों पे करेंगे ताकि कर्मचारियों का विश्वास अपने नेताओं से डिग जाए कि देखो तुम्हारे बड़े नेताओं ने तो अपने आप को बचा लिया। इन परिस्थितियों से बचने के लिए कि नहीं, इस लड़ाई को हम बहुत आसानी से नहीं ख़त्म कर सकते हैं।
अच्छा, एक बात एक बात अभी आपने ये कही थी कि आप पॉलिटिकल पार्टीज़ की शरण में जाएंगे, उनसे बात करेंगे, जो पार्लियामेंट की डिफेंस सब कमेटी है उसके मेंबर से मिलेंगे, ये एक पॉलिटिकल मूव आपका जो होगा ये अच्छी बात है।
जी। जी जी जी। जी।
लेकिन कहा यह जाता है कि जो संघ परिवार है, आरएसएस फैमिली है, उसमें जो भी संगठन है उसमें भारतीय मजदूर संघ भी एक संगठन है जिसके आप हिस्सा है प्रतिरक्षा मजदूर संघ।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म जी।
तो ऐसी स्थिति में जो भारतीय जनता पार्टी के मेंबर पार्लियामेंट है जिनकी संख्या बहुत है, उन पर आप किस तरह का दबाव डालेंगे?
जी।
क्योंकि अब वो तो मेजॉरिटी में है, फैसला तो वो बदल भी सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। आप लोगों से प्रतिरक्षा मजदूर संघ के प्रतिनिधियों को विश्वास में लिए बगैर इतने कड़े कड़े फैसले हो रहे हैं, इसको आप क्या कहेंगे, किस नज़र से देखते हैं?
सरकार का जो काम करने का तरीका है वो वन वे कम्युनिकेशन का मुझे लगता है। नीति आयोग में बैठे हुए कुछ लोग पीएमओ ऑफिस से बात करते हैं और वहाँ से अपनी नीतियों को थोपते हैं। हम लोगों ने अपनी तरफ से बहुत कोशिशें की, ऐसा नहीं कि हमारे शुभचिंतक नहीं हैं। हमने एक cross the party line BJP और बीजेपी के बाहर के भी सांसदों से अप्रोच की, उनसे बात की। बीजेपी के तमाम सारे सांसद हमारे इश्यूज़ पे बहुत कंसर्न दिखाते हैं, उन हमारी चिंताओं से उनका सरोकार है और वो चाहते भी हैं, लेकिन जो आज का पॉलिटिकल सिनेरियो है इसमें वो कुछ कह पाने की स्थिति में नहीं है। बहुत हमसे ज़्यादा दयनीय स्थिति हमारे सांसदों की है।
थोड़ा सा स्पष्ट करिए कि थोड़ा सा स्पष्ट कीजिए, जो आज का पॉलिटिकल सिनेरियो है इसमें वो कुछ कह पाने की स्थिति में नहीं है, what does it mean, इसका क्या मतलब है?
hmm. इसका मतलब ये है कि जो सरकार में, में लोग हैं उन तक वो अपनी बात नहीं पहुंचा पा रहे हैं।
क्यों नहीं पहुंचा पा रहे? क्या एक वहाँ पर लोकतंत्र की बहाली नहीं है उस पॉलिटिकल पार्टी के भीतर जिसकी विचारधारा वैचारिक धरातल पर आप लोग एक हैं?
नहीं, ये ऐसा नहीं कह सकते कि लोकतांत्रिक व्यवस्था नहीं है। व्यवस्था अपने परिवार में कुछ इस ढंग की है कि शीर्ष नेतृत्व की तरफ से जो डिसीजंस होते हैं, जो डिसीजंस होते हैं उन डिसीजंस को चैलेंज नहीं किया जाता।
वन साइडेड होते हैं।
ये एक कल्चर है। डिसीजन होने से पहले जो कंसल्टेशन होता है उस कंसल्टेशन में जो बातें अपनी कह सकते हैं वो उनको मालूम होगा कि उन्होंने कही या नहीं कही।
इतना बड़ा फैसला लेने से पहले आपको क्या नहीं लगता कि सरकार को सभी जो भी फेडरेशंस हैं इंक्लूडिंग आपका बीसीएमएस, तो उनको विश्वास में लेना चाहिए था?
जी, निश्चित रूप से ये हमसे संबंधित है, हमको हमसे बात करनी चाहिए थी। और हम तो बार-बार इस सरकार को बता रहे हैं कि आप जो कारपोरेशन करके हासिल करना चाहते हैं ये, ये एक दिवा स्वप्न है, आप काल्पनिक लक्ष्य लेकर के चल रहे हैं। हमने एक उदाहरण दिया सरकार को कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने 3 मार्च 2019 को कोरबा में, अमेठी में एक Indo Russian rifle private limited का शिलान्यास किया और ये उम्मीद किया कि इसका उत्पादन होगा। दो साल बीतने के बाद प्रधानमंत्री के द्वारा, माननीय नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जिसका समर्पण किया गया हो, उसमें आज तक एक कील नहीं बन सकी। वो कौन लोग हैं जो इस तरह की योजनाएं लेकर के आते हैं? ये कह रहे हैं कारपोरेशन बना देंगे और सारी समस्याओं का समाधान।
कोरबा में प्रोडक्शन अभी तक शुरू नहीं हुआ।
एक पैसे का कोई अभी तक तो गवर्नमेंट जो ज्वाइंट वेंचर है, ये पहला ज्वाइंट वेंचर है ऑर्डिनेंस ओ एफ बी का, उसमें कोई काम नहीं हुआ। अभी तक ये भी डिसाइड नहीं हो पाएगा किस रेट से कितनी गन हम यहाँ पे बनाएंगे, ए के टू ज़ीरो थ्री का उत्पादन करना है। तो ये स्थितियाँ हैं। और जहाँ तक कारपोरेशन में हल ढूंढने वाले लोगों की बात करते हैं तो आप उनसे पूछें कि नेशनल टेक्सटाइल कारपोरेशन कानपुर में है, क्यों बंद हो गया? वहाँ के कर्मचारी और वहाँ का उद्योग क्यों बंद हो गया? कानपुर में ही दूसरा कारपोरेशन है B I C, British India corporation. अगर कारपोरेशन हल है तो देश भर के 73 कारपोरेशन घाटे में क्यों हैं? वो बंदगी की बंदगी के कगार पे क्यों पहुँच रहे हैं? तो ये तो ऐसा है कि हम लोग इसको कहते हैं कि कुछ कृषि वैज्ञानिक ऐसे हैं जो सिर्फ धान की खेती किए रहते हैं। उन्होंने देखा कि धान को पहले एक जगह बीजा डाल दो, जब थोड़ा सा पौधा बड़ा हो जाता है उसको उखाड़ करके दूसरी जगह लगा देते, जिसको बोलते हैं रोपनी। और ऐसे ही कृषि वैज्ञानिक गेहूं की बुआई कर रहे हैं कि एक जगह पहले बीजा डाला, उसको जब बड़ा हुआ तो उखाड़ करके दूसरी जगह लगा रहे हैं। उनके पता नहीं गेहूं और धान में अंतर होता है। हम पैदाइशी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में हैं, हमको आप कारपोरेशन में ले जाएंगे तो हम नहीं सस्टेन कर सकते। इसके लिए बेहतर ये होता कि नए कारपोरेशन आप बनाते और वो डिफेंस का प्रोडक्शन करते रहते। आप ऑलरेडी पहले से ही नौ कारपोरेशन काम कर रहे हैं।
हम्म। अच्छा, एक अंतिम प्रश्न आपसे ये है कि आ, मैंने शायद आप ही किसी चैनल में बोल रहे थे कि आप इस पूरे इशू को, उसके जो लीगल एस्पेक्ट है, उसका जो वैधानिक पहलू है, उस पर भी विचार विमर्श करने के बाद आपकी आगे की रणनीति बनाई जा सकती है।
हम्म।
उस पर क्या चल रहा है?
जी। नंबर एक तो एक तो ये अभी संसद से ये पास नहीं हुआ, कानून नहीं बना, अध्यादेश है, माननीय राष्ट्रपति महोदय जी का के आदेश से जारी हुआ है। तो हम सब की कोशिश ये रहेगी कि भारतीय मजदूर संघ के नेतृत्व में हम लोग महामहिम राष्ट्रपति जी के पास जाएं, एक डेलीगेशन लेकर के और निवेदन करें कि देखिए इसके बहुत दूरगामी परिणाम होंगे, इतिहास में अंकित हो जाएगा कि एक ऐसा काला कानून आपके हस्ताक्षर से अध्यादेश के रूप में जारी हुआ, नंबर एक। क्योंकि वो रक्षा के मामले में तो सर्वोच्च सेनापति भी हैं हमारे, सर्वोच्च कमांडर हैं, तो इसलिए भी उनकी जिम्मेदारी बनती है। उनको जब अगर पता होगा तो बहुत सहृदय व्यक्ति हैं, बहुत विद्वान व्यक्ति हैं हमारे राष्ट्रपति, तो मुझे लगता है कि जब उनके संज्ञान में ये चीज़ें लाएंगे, हमारी कंसर्न्स उनके पास पहुंचेंगी, तो हो सकता है इस पर पुनर्विचार करें। और दूसरा ये है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के सामने भी हम जाने की बात कर रहे हैं कि ये देखिए कैसे इस तरह की चीज़ें लाई जा रही हैं। सरकार को ठीक है उसको अध्यादेश लाने की या संविधान में उसको ताकत दी है कि वो पार्लियामेंट के अंदर कानून बना सकते हैं, लेकिन उसी संविधान में कोर्ट को भी अधिकार प्राप्त है कि उनकी समीक्षा कर सकते हैं।
समीक्षा कर।
तो आप समीक्षा करिए कि ये क्या ज़रूरी है।
तो उसके लिए तो आप रिट पिटीशन में भी जा सकते हैं, कोई पीआईएल में जा सकते हैं।
हम इसके लिए जी, हम लोग इसके लिए भी विचार कर रहे हैं। इसके लिए थोड़ा टाइम चाहिए, इसीलिए हमने कहा कि अभी 26 जुलाई की स्ट्राइक के बजाय हम स्ट्राइक के अधिकार के लिए लड़ना चाह रहे हैं कि तुरंत हमको स्ट्राइक का अधिकार मिले और फिर हम लोग स्ट्राइक पे जाने की तैयारी करें। ये हमारा उद्देश्य है sir।
Thank you thank you very much Mukesh ji. तो ये थे मुकेश जी जिन्होंने हमें बताया कि प्रतिरक्षा मजदूर संघ क्या कर रहा है जो आयुध कारखानों के निगमीकरण को लेकर के और जो हड़ताल और प्रदर्शन और किसी भी तरह के विरोध पर प्रतिबंध के लिए अध्यादेश लाने की कार्रवाई जिस पर कि जेल और जुर्माने की भी बात कही गई है, तो इनकी क्या रणनीति होगी, इस पर चर्चा हुई।
नमस्कार।
और मैं बल्कि इनकी बात को अगर दो लाइन में समेटना चाहूँगा तो ये कहूँगा कि मुसलसल दुश्मने जहाँ की निगहबानी में रहना है, जहाँ घड़ियाल रहते हैं उसी पानी में रहना है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।